कुछ खबरें ऐसी होती है जिन पर घर परिवार और समाज में चर्चा भी होती है बहस भी होती है सोशल अड़ा में आज एक ऐसी ही खबर आपको हम दिखाने जा रहे हैं बिन्दावन में विराजमान बांके बिहारी के दर्शन के लिए देश और दुनिया से लाखों की तादाद में शरधालू आ पे बांके बिहारी की महिमा ऐसी है कि शरधालू धक्का मुक्टी के बीच भी उनकी एक जलक पाने के लिए उतावले रहते हैं कुछ शरधालू तो दिल में चाहत रखते हुए भी भीड के डर से वहाँ जाने से कतराते हैं लेकिन अब शरधालू को इस धक्का मुक्की और भीड भार से हमेशा के लिए मुक्ती मिलने वाली है सरकार ने काश्य विश्वनाद की तर्जपर बांके बिहारी कोरिडॉर का भी ब्लूप्रिंट तयार कर लिया है कैसा होगा बांके बिहारी कोरिडॉर जाने के लिए देखिए गिरफो पनारस के प्राचीन काश्य विश्वनाद मंदिर के कायकल्प के बार अब ब्रिंदावन के विश्व प्रसित पांके बिहारी मंदिर के जिर्णो धार का प्लान तयार हो चुका है। पांके बिहारी के आसपास की सकड़ी कुछ गलियों को अब अत्याधुनिक और मनमोहक गलियारी में तब्दिल किया जाएगा। यूपी सरकार ने इसका ब्लूप्रिंट तयार कर लिया है। जिस तरह बनारस में पवित्र गंगा नदी को कॉरिडोर के जरी काश्र विश्वनाथ मंदिर से जोड़ दिया गया है। उसी तरह बांके बिहारी मंदिर को भी गलियारा बनाकर कलिमल हरने कही जाने वाले यमुरा नदी से जोड़ा जाएगा। बांके बिहारी कॉरिडोर पांच एकड़ में बनाया जाएगा। प्रस्तावित प्लान के मताबिक कॉरिडोर से मंदर जाने के तीन रास्ते होंगे पहला रास्ता जुगल घाट से, दूसरा रास्ता विद्यापीट चौराहे से और तीसरा रास्ता जादाउन पार्किंग से होगा जुगल घाट से बांके बिहारी को जोडने वाला रास्ता 25 मीटर विद्यापेट चौराहे से मंदिर को जोडने वाला रास्ता 7 मीटर और जादान पार्किंग से मंदिर को जोडने वाला रास्ता 15 मीटर चौड़ा होगा खास बात ये है कि ये पूरा कॉरिडोर दो मंजिला होगा उपरी और नीचले कॉरिडोर के बीच 3.5 मिटर का फासला होगा साफ है कि कॉरिडोर बन जाने के बाद बांके बिहारे के भक्तों को भीर भार और धक्का मुक्के से हमेशा के लिए मुप्ति मिल जाएगी खास बांके बिहारी कॉरिडोर में मौल मंदर के स्वरूप और उसके कलेवर में किसी तरह का छेड़ छाड़ नहीं किया जाएगा सरकार इसके लिए दाइरे में आने वाले 321 घरों और संपतियों का अधिक रहन करेगी और मालिकों को करीब 200 करोड रुपे का मौावज़ा देगी बागे बिहारी कॉरिडोर का काम पूरा हो जाने के बाद देश और दुनिया से आने वाले भक्तों की तमाम दुश्वारिया खत्म हो जाएगी अवी मंदिर में एक साथ सरफ 800 श्रधालों ही दरशन कर पाते हैं जबकि कॉरिडोर बनने के बाद 175,000 श्रधालों दरशन कर सकेंगी एतना हीने कॉरिडोर में श्रधालों के लिए कई सुविधाईं भी विक्सित की जाएंगी कॉरिडोर में सामान घर, जूता घर, शौचाले के अलावा पेयजल की विवस्था होगी कॉरिडोर में सरकार की और से मेडिकल फेसलिटी भी दिजाएगी बच्चों की देखभाल के लिए अलग से विवस्था के जाएगी इन सब के अलावा कॉरिडोर में एक परिक्रमा मार्ग भी बनाया जाएगा प्रस्तावित कॉरिडोर में हजारों वाहनों की पार्किंग की भी विवस्था के जा रही है मध्यूरा रोड हाईवे से आने वाले श्रधालों के लिए 26,000 वर्ग मीटर में सुन्रक में पार्किंग बनाया जा रही है यमना एक्स्प्रस वे से आने वाले श्रधालों के लिए 37,000 वर्ग मीटर में बांके बिहारी ब्रिज पार्किंग बनाया जाएगी साफे की कॉरिडोर का प्रोजेक्ट पूरा हो जाने की बाद बांके बिहारी का दर्शन करने वाले श्रधालूं की तादाद पहले के मुकाबले और बढ़ जाएगी अभी जो श्रधालू भीर और धक्का मुक्की के डर से बांके बिहारी जाने से कत्राते हैं वो कॉरिडोर बन जाने के बाद धडलने से अपने आराथे का दर्शन कर पाएंगे